हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी स्मार्ट स्टूडियो में। आज हम एनिशेंट हिस्ट्री में सीमावर्ती राजवंश के बारे में पढ़ेंगे। सीमावर्ती राजवंश में आज हम कश्मीर के प्राचीन इतिहास को जानेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। कश्मीर का प्राचीन इतिहास। कश्मीर पर शासन करने वाले राजवंशों का क्रम इस प्रकार है। सबसे पहले कश्मीर पर कार्कोट वंश शासन करता है, उसके बाद उत्पल वंश और उत्पल वंश के बाद लोहार वंश शासन करता है। हम पहले कार्कोट वंश के इतिहास को जानेंगे। कार्कोट वंश। कार्कोट वंश को कायस्थ वंश भी कहते थे। इस वंश की स्थापना दुर्लभ वर्मन ने की थी। इस वंश की राजधानी श्रीनगर और प्रतिहासपुर में स्थित थी। कार्कोट वंश के बारे में हमें जानकारी कल्हण के राजतरंगिणी ग्रंथ से मिलती है। कार्कोट वंश के बारे में हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? कल्हण के राजतरंगिणी ग्रंथ से। पुराणों में वर्णित प्रसिद्ध नाग का नाम कार्कोट हुआ करता था। कार्कोट पुराणों में एक प्रसिद्ध नाग का नाम था। यह है कार्कोट वंश के शासक। सबसे पहले दुर्लभ वर्मन शासक हुआ, उसके बाद प्रतापादित्य, चंद्रपीड, तारपीड, ललितादित्य, कुवलयपीड, वज्रापीड, पृथ्वीपीड, जयापीड और उत्पलपीड शासक हुए। इन सभी शासकों के बारे में जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट है हम उनको देखेंगे। दुर्लभ वर्मन, यह कार्कोट वंश का संस्थापक था। इसका अन्य नाम कायस्थ दुर्लभ वर्मन भी था। गोनंद वंश का अंतिम राजा बालादित्य था। बालादित्य की पुत्री के साथ दुर्लभ वर्मन ने विवाह किया था। गोनंद वंश का अंतिम राजा बालादित्य था। चूंकि इसका कोई पुत्र नहीं था, इसकी एक पुत्री थी जिसका विवाह दुर्लभ वर्मन के साथ किया था। बालादित्य की मृत्यु के पश्चात दुर्लभ वर्मन कश्मीर का शासक बनता है और इसने कार्कोट वंश की नींव कश्मीर में डाली थी। इसी के काल में चीनी यात्री हैनसोंग आया था। दुर्लभ वर्मन के काल में चीनी यात्री हैनसोंग आया था और हैनसोंग की पुस्तक का क्या नाम है? सी यू की। चीनी लेखों में दुर्लभ वर्मन को तू लोपा कहा गया था। चीनी लेखों में दुर्लभ वर्मन को तू लोपा कहा गया था। दुर्लभ वर्मन के बाद प्रतापादित्य शासक हुआ। प्रतापादित्य दुर्लभ वर्मन का पुत्र था और इसका अन्य नाम दुर्बलक था। इसके सिक्कों पर श्री प्रताप की उपाधि मिलती है। प्रतापादित्य के सिक्कों पर श्री प्रताप की उपाधि मिलती है और इसने प्रतापपुर नगर की स्थापना की थी। प्रतापादित्य ने कश्मीर में प्रतापपुर नगर की स्थापना की थी। प्रतापादित्य के बाद चंद्रपीड शासक हुआ। चंद्रपीड प्रतापादित्य का पुत्र था। इसने चीनी सम्राट के पास एक दूत भेजा था।
चंद्रपीड़ ने चीनी सम्राट के पास एक दूत भेजा था। चीनी लेखों में ऐसा कहा गया है कि चीन सम्राट ने इसे राजा की उपाधि दी थी। चीनी लेखों में ऐसा कहा गया है कि चंद्रपीड़ ने चंद्रपीड़ को चीनी सम्राट ने राजा की उपाधि दी थी। चंद्रपीड़ के बाद तारपीठ शासक हुआ। तारपीठ अपने भाई चंद्रपीठ की हत्या करके शासक बना था, जो केवल चार वर्ष शासन कर सका था। तारपीठ चंद्रपीठ की हत्या करके शासक बना था। तारपीठ के बाद ललितादित्य मुक्तापीड़ शासक बनता है। ललितादित्य मुक्तापीड़ का शासनकाल 723 से 760 ईस्वी के मध्य में था। इसने कश्मीर में एक छत्र राज की स्थापना की थी। यह कार्कोट वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था। इसने चंदेल राजा यशोवर्मन को पराजित किया और बंगाल के गौड़ नरेश को पराजित किया था। ललितादित्य मुक्तापीड़ ने चंदेल राजा यशोवर्मन को पराजित किया और बंगाल के गौड़ नरेश को पराजित किया था। इसने पश्चिम में सप्तकोकणों को पराजित किया था और प्रागज्योतिष, स्त्रीराज व कुरुराज पर विजय प्राप्त की थी। ललितादित्य ने अनेक पहाड़ी जाति जैसे कंबोज, तुर्क, दरस, खस पर भी विजय प्राप्त की थी। ललितादित्य के दरबारी कवि वाक्पति और भवभूति थे। ललितादित्य के दरबारी कवि वाक्पति और भवभूति थे। इसने चीनी सम्राट के यहाँ अपना एक दूत भी भेजा था। इसने कश्मीर में मार्तंड मंदिर का निर्माण और कश्मीर में परिहासपुर नगर का निर्माण करवाया था। कश्मीर में मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ललितादित्य मुक्तापीड़ ने, और परिहासपुर नगर का भी निर्माण इसी ने करवाया था। ललितादित्य के कुछ सिक्के यूपी के बांदा जिले से प्राप्त हुए थे। ललितादित्य के दो पुत्रों के नाम हमें मिलते हैं, एक कुवलयपीड और एक वज्रापीड। ललितादित्य के बाद कुवलयपीड शासक बनता है। यह एक कमजोर शासक था। कुवलयपीड के बाद वज्रापीड शासक बना था। इसके काल में सिंध के गवर्नर ने कश्मीर पर आक्रमण किया था। वज्रापीड के शासनकाल में सिंध के गवर्नर ने कश्मीर पर आक्रमण किया था। वज्रापीड के हमें तीन पुत्रों के नाम इतिहास में मिलते हैं। एक था पृथ्वीपीड, जयपीड और संग्रामपीड। वज्रापीड के बाद अगला महत्वपूर्ण शासक जयापीड विनयादित्य था। यह इस वंश का अंतिम शक्तिशाली शासक था। इसने प्राची राज की विजय की थी। इसने कानकुब्ज के नरेश इंद्रजीत को भी पराजित किया था। जयापीड विनयादित्य के दरबार में क्षीर, दामोदर गुप्त और उभयधृत कवि रहते थे।
जयादित्य की आगे चलकर हत्या ब्राह्मणों की षड्यंत्र से हो जाती है। जयादित्य विनयादित्य ब्राह्मणों के षड्यंत्र में मारा गया था। जयापीठ के बाद ललितादित्य, संग्रामपीठ द्वितीय, थिप्पड़ जयाति शासक बने थे, लेकिन यह इतने शक्तिशाली राजा नहीं थे। इसके बाद उत्पलपीठ शासक बनता है। यह इस वंश का अंतिम राजा माना जाता है। उत्पलपीठ के मंत्री ने इसे पदायुक्त कर अवंती वर्मन को गद्दी पर बिठाया था। उत्पलपीठ के मंत्री ने इसे राज राज्ययुक्त कर अवंती वर्मन को गद्दी पर बिठाया था। इस प्रकार कार्कोट वंश का इतिहास समाप्त होता है। कार्कोट वंश के बाद उत्पल वंश आता है। उत्पल वंश की स्थापना अवंती वर्मन ने की थी। उत्पल वंश की स्थापना किसने की थी? अवंती वर्मन ने। यह है उत्पल वंश के शासक। उत्पल वंश के प्रमुख शासक शंकर वर्मन, गोपाल वर्मन, यस्कर, क्षेमगुप्त और रानी दिद्दा थी। अवंती वर्मन उत्पल वंश का प्रथम शासक था। इसने उत्पल वंश की नींव डाली थी और उसके योग्य मंत्री का नाम सुआ या कुआ था। अवंती वर्मन के योग्य मंत्री का नाम सुआ या कुआ था। इसने अनेक नहरों का निर्माण करवाया था और कश्मीर में अवंतीपुर और सूरपुर नगर की स्थापना की थी। अवंती वर्मन के दरबारी कवि आनंद वर्मन और रत्नाकर थे। आनंद वर्मन ने ध्वन्यालोका ग्रंथ की रचना की और कवि रत्नाकर ने हरि विजय ग्रंथ की रचना की थी। अवंती वर्मन के बाद अगला महत्वपूर्ण शासक शंकर वर्मन था। इसने अनेक युद्ध लड़े थे। लगातार युद्ध लड़ने के कारण इसकी राज्य में धन की कमी हो गई थी। शंकर वर्मन एक क्रूर शासक था। इसने अपनी प्रजा पर अनेक कर लगाए थे। शंकर वर्मन उत्पल वंश का एक क्रूर शासक था। शंकर वर्मन के बाद रानी सुगंधा ने सत्ता संभाली थी। शंकर वर्मन की मृत्यु के पश्चात उसकी पत्नी रानी सुगंधा ने सत्ता संभाली थी। रानी सुगंधा ने लगभग 902 से 914 ईस्वी के बीच शासन किया था। शंकर वर्मन के बाद उसका पुत्र गोपाल वर्मन शासक बनता है। गोपाल वर्मन शंकर वर्मन का पुत्र था। इसके काल में अनेक शाही गुटों का निर्माण हुआ था। इसी शाही गुटों के निर्माण के कारण इसकी मां की हत्या हो जाती है। इसके काल में चारों ओर अशांति व विद्रोह व्याप्त था। गोपाल वर्मन के काल में चारों ओर अशांति व विद्रोह का माहौल व्याप्त था। गोपाल वर्मन के बाद यस्कर शासक हुआ। यस्कर को शासक ब्राह्मणों ने बनाया था। यस्कर को ब्राह्मणों ने राजा चुना था और इसका मंत्री पूर्वगुप्त था। यस्कर के बाद क्षेमगुप्त शासक हुआ। क्षेमगुप्त ने अपना विवाह रानी दिद्दा के साथ किया था। क्षेमगुप्त की रानी का क्या नाम था? रानी दिद्दा। और इसके दरबार के दरबारी कवि अनंत थे। क्षेमगुप्त के दरबारी कवि कौन थे? अनंत।
क्षेमगुप्त के बाद रानी दिद्दा शासिका बनती हैं। इनका शासनकाल नौ सौ अंठावन से एक हज़ार तीन ईस्वी के मध्य में था। यह अपने पुत्र अभिमन्यु की संरक्षिका के रूप में शासिका बनी थी। इनके पुत्र की मृत्यु 980 ईस्वी में हो जाती है। 980 ईस्वी के बाद इन्होंने स्वतंत्र शासिका के रूप में शासन किया था। इनका नाम इनके सिक्कों पर भी अंकित मिलता है। रानी दिद्दा कश्मीर की एक महत्वपूर्ण शासिका थी। रानी दिद्दा के बाद उनका भतीजा संग्राम राजा बनता है, जिसने लोहार वंश की नींव डाली थी। कश्मीर में लोहार वंश की नींव संग्राम राज ने डाली थी। सबसे पहले कश्मीर में कार्कोट वंश आता है, उसके बाद उत्पल वंश और उसके बाद लोहार वंश आता है। लोहार वंश की नींव संग्राम राज ने डाली थी। लोहार वंश के प्रमुख शासक संग्राम राज, अनंत, हर्ष और जयसिंह हैं। संग्राम राज लोहार वंश का संस्थापक था। इसने अपने मंत्री तुंग को भटिंडा के शाही शासक त्रिलोचन पाल की ओर से महमूद गजनबी के खिलाफ लड़ने भेजा था। संग्राम राज अपने मंत्री तुंग को महमूद गजनबी के खिलाफ लड़ने भेजता है। संग्राम राज के बाद अगला महत्वपूर्ण शासक अनंत हुआ। अनंत की रानी का नाम सूर्यमती था। अनंत के काल में अनेक विद्रोह हुए, जिसका अनंत ने सफलतापूर्वक दमन किया। अनंत के बाद अगला महत्वपूर्ण शासक हर्ष हुआ। हर्ष स्वयं एक विद्वान, कई भाषाओं का ज्ञाता और विद्याओं का ज्ञाता था। इसके दरबार में कवि कल्हण रहते थे। हर्ष के दरबार में कवि कल्हण रहते थे। कवि कल्हण ने राजतरंगिणी ग्रंथ की रचना की थी। कवि कल्हण ने ही राजतरंगिणी ग्रंथ की रचना की थी, जो कि हर्ष के दरबार में रहते थे। हर्ष को कश्मीर का नीरू कहा जाता है। इसे कश्मीर का नीरू क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने प्रजा पर अनेक कष्टदायी करों को लगाया था। हर्ष के बाद जयसिंह शासक हुआ। यह लोहार वंश का अंतिम शासक था। जयसिंह के साथ ही कल्हण की राजतरंगिणी का विद्रोह समाप्त हो जाता है। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।